सो हाय गाइस, कैसे हो? ये वीडियो में Domain Name को कैसे और कहां से परचेस करना है ये मैं सिखाने वाला हूँ। सो, सबसे पहले क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लो एंड Domain Name आपको अलग अलग प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है, जैसे कि इंडियन वेबसाइट है bigrock.in और Godaddy. इवन आप google से भी Domain Name एंड होस्टिंग को परचेस कर सकते हो। सो, आपको जहां से भी चीपेस्ट में मिले आप वहां से परचेस कर सकते हो। ओके, जैसे आप Bigrock के साइट पे आओगे तो Bigrock कुछ इस टाइप से इसका इंटरफेस है। ओके, यहाँ पे आपको डोमेन सेक्शन में जाना है एंड then आपको यहाँ पे Domain Name रजिस्ट्रेशन करके एक ऑप्शन आ रहा होगा जिसपे आपको क्लिक करना है। सो, जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पे एक, यहाँ पे एक आपके पास एक सर्च बॉक्स आ गया जिसके अंदर आपको Domain Name को सर्च करना है कि अवेलेबल है कि नहीं, और जैसे ही Domain Name कोई आपको अवेलेबल मिल जाता है आप उसको बाय कर सकते हो। सो मैं यहाँ पे नेक्स्ट ऑर्गो .com को सर्च कर रहा हूँ। सो यहाँ पे देख सकते हो नेक्स्ट ऑर्गो .com यहाँ पे अनअवेलेबल बिकॉज मैंने ये पहले ले चुका हूँ। Okay, so next orgo .in को बाय करने के लिए हमें क्लिक करना है यहाँ पे बाय नाउ पे एंड फिर आप चेकआउट पे क्लिक करो। उसके बाद आपके पास कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा जो कि बोल रहा है कि आपको वेबसाइट बिल्डर इंस्टॉल करनी है, तो उसके लिए आपको देने पड़ेंगे ninety nine rupees per month. So मैं यहाँ पे नहीं ले रहा हूँ एंड मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ continue to checkout without website builder. Okay, so उसके बाद का ये कुछ इस टाइप का इंटरफेस है जहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। ये आपने जो Domain Name को सिलेक्ट करा है वो है। यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है कि आप कितने दिन के लिए Domain Name को ले रहे हो। सो, मैं यहाँ पे वन ईयर कर देता हूँ। अभी जो इसका प्राइस आ रहा है नेक्स्ट ऑर्गो ये फाइव नाइन नाइन का है, प्लस में ये टैक्सेस ऐड करके वन जीरो एट टैक्स ऐड करके सेवन जीरो सेवन का हो गया। ओके, जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे उसके बाद आपके पास लॉगिन फॉर्म ओपन होगी। अगर आपने पहले से लॉगिन करके रखा है तो आपके पास लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड होगा। सो, अगर आपके पास नहीं है तो यहाँ पे मैनुअली टाइप करके आप आईडी पासवर्ड क्रिएट कर लो एंड then साइन इन पे क्लिक करना है। सो, जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे आपके पास ये पेमेंट का विंडो ओपन हो जाएगा। इसमें आप चूज कर लो जो भी पेमेंट मेथड आप यूज करते होगे। ओके, मैं यूपीआई को यूज करता हूँ, सो मैं यूपीआई को चूज करके एंड यहाँ पे आपको क्लिक करना है पे पे। ओके, सो जैसे आप पे पे क्लिक करोगे आपके पास पेमेंट का विंडो ओपन हो जाएगा, पॉपअप विंडो। सो आपको पेमेंट यहाँ पे कमिट करनी है। सो मैंने यूपीआई को सिलेक्ट करा था और मैं यहाँ पे जनरेट कर रहा हूँ क्यूआर कोड को बिकॉज मैं google पे यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पे google पे जैसे ही करोगे आपका Domain Name रजिस्टर हो जाएगा सक्सेसफुली। ओके गाइस, सेम चीज़ आपको Godaddy के साथ करना है। यहाँ पे आपको Domain Name टाइप करना है एंड सर्च करना है कि अवेलेबल है कि नहीं। ओके, सो मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ कि अवेलेबल है कि नहीं। सो यहाँ पे अवेलेबल है। ओके, सो मैं इसको करता हूँ add to cart and then continue to cart पे क्लिक करना है। ओके, जैसे आप कंटिन्यू टू कार्ट पे क्लिक करोगे ना तो आपके पास कुछ इस टाइप का विंडो ओपन हो जाएगा जहाँ पे आपको कुछ सर्विसेज ऐड कर रहा है। सो मुझे यहाँ पे नो थैंक्स कर दो बिकॉज मुझे कोई भी सर्विसेज नहीं चाहिए और देन फिर कंटिन्यू टू कार्ट पे क्लिक करना है आपको। एंड यहाँ पे आप अपना सिलेक्ट कर लो प्लान कितने दिनों के लिए लेना है। ओके, सो मैं वन ईयर को सिलेक्ट करता हूँ। सो मैं यहाँ पे वन ईयर को सिलेक्ट कर दिया एंड एंड सिलेक्ट करने के बाद आपको चेकआउट पे क्लिक करना है एंड देन सेम थिंग आपको यहाँ पे देख सकते हो कि पेमेंट का ऑप्शन ओपन हो गया। सो यहाँ पे आप जो भी आप पेमेंट मेथड को यूज करते हो वो यहाँ पे सिलेक्ट कर लो। मैं यूपीआई को यूज करता हूँ, सो मैं यूपीआई को सिलेक्ट कर लिया एंड एंड देन आप यहाँ पे देख सकते हो इसने टैक्सेस ऐड करके five one six point three five rupees हुआ। सो Bigrock अभी इस टाइम पे देख सकते हो कि Bigrock थोड़ी सी महंगी यहाँ पे दे रहा है मुझे .in website. Bigrock थोड़ी सी महंगी दे रही है .in अभी and Godaddy dot in website को ये टोटल प्राइस इसका फाइव वन सिक्स में आ रहा है। ओके, सो आप देख लो आप अपने हिसाब से जहाँ से आपको चीपेस्ट वे लग रहा है ना वहाँ से आप परचेज कर सकते हो। ओके, तो मैं कम जैसे आप कंप्लीट परचेज पे क्लिक करोगे आपके पास पेमेंट का विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ से आपको पेमेंट करनी है और जैसे आप पेमेंट यहाँ पे कंटिन्यू करोगे आपके नाम से वो domain name रजिस्टर हो जाएगा। ओके, सो बेसिकली आपको सिर्फ domain name को लेना है ना, तो इस टाइप से आप domain name को परचेज कर सकते हो। बट जब आप होस्टिंग को परचेज करने जा रहे हो ना तो पहले domain name को मत लो, बिकॉज होस्टिंग के साथ domain name फ्री आता है। ओके, सो नेक्स्ट वीडियो में होस्टिंग को कैसे बाई करनी है एंड फ्री में डोमेन कैसे मिलता है, सो उस पर वीडियो रहेगा। इस वीडियो में इतना ही रखते हैं एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।